भारत का इतियास अभी कहीं ने कहीं देखने को जरूर मिलता है भारत में सापों का इतियास पहले से ही जुड़ा है आज ऐसा ही ताजा मामना मेरट के मवाना थाना छेतर में देखने को मिला जहां एक मकान में सफाई करते समय मकान मालिक को एक साप का मारना भारी पड़ गया साप के मरने के बाद एक जंगे से लगातार सेंकडो साप निकलने सुरू हो गए देखते ही देखतों महा लगबग 400 से उपर मोहले वाशियों और मकान मालिक ने साप मार दिये लेकिन अभी भी उस जंगे से साप निकलने बंद नहीं हुए यह नजारा देखते हुए मोहले में हड कम मच गया और दैसत का महौल बन गया मोहलेवास्यों ने छेद को सिमेंट से बंद कर दिया जिससे साफ तो निकलने बंद हो गए लेकिन अभी भी पूरे मोहले में दैसत का महौल बना हुआ है क्राइम स्टोरी के लिए मेरट से सुरेज दहिया की रिपोर्ट आप देखें हैं क्राइम स्टोरी